Hello guys, very good morning to all, welcome to 9 AM episode. हम इस एपिसोड में बात करने वाले हैं सलार मूवी के बारे में। सलार मूवी कैसे बाहुबली 2 को बीट किया है, कौन से क्षेत्र में, किस तरह से, उसके बारे में बात करेंगे। Toxic मूवी के बारे में बात करेंगे। रॉकिंग स्टार यश कल ही एक नोट छोड़े हैं, क्या है बर्थडे स्पेशल, उसके बारे में बात करेंगे। ईगल मूवी के बारे में बात करेंगे, रवि तेजा जी का ईगल मूवी जो कि पोस्टपोन्ड हो चुकी है, न्यू रिलीज डेट के बारे में बात करेंगे। हनुमान मूवी के बारे में बात करेंगे, सीबीएफसी रिपोर्ट के बारे में और उसके रन टाइम के बारे में, गुंटूर कारम की स्टारकास्ट के बारे में और बहुत सारी चीजों के ऊपर उसके चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सलार मूवी से। तो सलार मूवी का निजाम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जो है वो बाहुबली 2 को बीट कर दिया है। जी हाँ गाइस, निजाम का जो है यही कुछ 100 करोड़ से ज़्यादा तक का कलेक्शन करके बाहुबली 2 की कलेक्शन को बीट किया है। भाई साहब, आप एक चीज़ सलार मूवी को लेकर के ज़रूर मार्क किए होंगे, जो कि आदि पुरुष के टाइम पे हमें वो देखने को नहीं मिला था। तेलुगु के साइड में, आंध्र के साइड में सलार मूवी को ज़्यादा एप्रिसिएशन मिली है, जो कि आदि पुरुष के टाइम पे नहीं मिला था मेरे भाई। ओके, मतलब इसका मतलब ये होता है कि भाई फैन जो भी होना, पहले फिल्म का ही फैन होते हैं। इस बात का आप याद रखिएगा ज़रूर। मैं अपने हर एक वीडियो में कहता हूँ, कोई भी किसी का भी फ़ैन क्यों ना हो, अगर वो हीरो का फिल्म अगर अच्छा नहीं होगा ना, तो वो फिल्म को फ़ैन भी सपोर्ट नहीं कर पाते हैं, फ़ैन भी अप्रिशिएट नहीं कर पाते। तो फिल्म एक अच्छा होना बहुत ज़रूरी है और सलार मूवी में वो दम है, सलार मूवी में वो स्पेशलिटी है जो कि हर लोगों, मतलब सारे के सारे ऑडियंस को, मतलब फैंस लोगों को, न्यूट्रल ऑडियंस को, जितने भी फिल्मी लवर को, सभी को फिल्म पसंद आ रही है। और इस तरह का एक चीज़ देखने को मिला जो कि सलार मूवी में हुआ, इस ये सक्सेस देखने को मिली सलार मूवी के साथ। जो भी हो, अभी आगे डार्लिंग प्रभास की जितने सारे भी प्रोजेक्ट हैं, जैसे कि सलार हो गया, सलार सलार 2 हो गया, कल्कि मूवी हो गया, ये जितने भी सारी फिल्में आ रही हैं, स्पिरिट हो गया, ये सारी फिल्मों के ऊपर तो बहुत ही ज़्यादा उम्मीद है। और एकदम से मतलब दिल ही विलीप हो रहा है कि भाई और धोखा नहीं मिलने वाला है, सारा का सारा अच्छा प्रोजेक्ट आ रहे हैं और एकदम से खतरनाक ये होने वाली है। और ये सलार की तरह परफॉर्मेंस जरूर करेंगे और रिकॉर्ड तोड़ेंगे, नया रिकॉर्ड बनाएंगे, इसका भरोसा बिल्कुल हो रहा है भाई, 100% भरोसा हो रहा है। और आदि पुरुष या फिर राधेश्याम जैसा हालत और नहीं होगा, इस तरह का फील हो रहा है। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है तो जरूर comment करिएगा। ओके, अभी हम बात करते हैं ईगल मूवी के बारे में। भाई साहब, ईगल मूवी जो है वो पोस्टपोन हो चुकी है और मेरे ख्याल से ये होना भी चाहिए था। ओके, होना भी चाहिए था। देखो, इस चीज को ना गाइस गलत तरीके से लेना बहुत गलत हो जाएगा। देखो, बहुत सारी फिल्में रिलीज हो रही है ये संक्रांति के टाइम पे। ईगल मूवी जो है 13 जनवरी को रिलीज होने वाली थी और 12 जनवरी को ना मेरे भाई सिर्फ और सिर्फ तेलुगु लैंग्वेज में, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश में सिर्फ और सिर्फ पांच पांच फिल्में रिलीज हो रही हैं। जैसे कि हनुमान मूवी हो गया, ये तेजा सज्जा जी का हनुमान मूवी हो गया, फिर सैंधव मूवी है वेंकटेश सर का, फिर नासामी रंगा फिल्म है ये नागार्जुना सर का, ओके, गुंटूर कारम फिल्म है। तो ऐसे बहुत सारी फिल्में आंध्र प्रदेश में ही रिलीज हो रही है, वहां पे रिलीज हो रही है। तो ये जो ईगल मूवी को पोस्टपोन करना ये बहुत अच्छी डिसीजन है एक्चुअली, और इसको सराहना देना चाहिए। यहाँ पे ये बात, ये अफवाह नहीं फैलानी चाहिए कि डर गए ऐसा हो गया, इस तरह की बातें नहीं फैलानी चाहिए। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और ये बहुत अच्छी डिसीजन है ईगल मूवी के मेकर्स के लिए, रवि तेजा जी के लिए। सच बताऊं तो देखो, ईगल मूवी का ना ट्रेलर सबसे पहले आया था। ईगल मूवी का मतलब सेंसर रिपोर्ट सब कुछ आ चुका था, यूए सर्टिफिकेट हो चुका था। मैं कल इसका रन टाइम भी बता दिया था आपको कि दो घंटे सैंतीस मिनट समथिंग, दो घंटे बीस मिनट या सैंतीस मिनट समथिंग इसका रन टाइम होने वाला है। सब कुछ ऑलरेडी सेट हो चुका था मेरे भाई, सब कुछ सेट हो चुका था। लेकिन अभी दिल राजू सबके साथ डिस्कशन करे और ईगल मूवी को जो है वो पोस्टपोन कर दिए और थर्टीन जनवरी को हमें ईगल मूवी देखने को नहीं मिलेगा। और ईगल मूवी जो है सोलो रिलीज हो रही है नाइन फेब्रुआरी को। ओके, नाइन फरवरी को ईगल मूवी जो है, मतलब हिंदी में जो सहदेव मूवी है वो रिलीज हो रही है, सोलो रिलीज हो रही है। अच्छी बात है भाई साहब, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, लेकिन क्लैश के बीच कोई फिल्म आती है तो बहुत प्रॉब्लम है। ये तो बहुत बड़ी क्लैश है, पांच पांच फिल्मों के साथ क्लैश करना, ऊपर से शिवा कार्तिकेयन की पैन इंडिया फिल्म आ रही है आयलन। ओके, कैप्टन मिलर मूवी को तेलुगु, मतलब कैप्टन मिलर मूवी को तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज नहीं कर रहे। कल मैं आपको अपडेट दे रहा था, है ना। इतने सारे फिल्म, पांच पांच फिल्म रिलीज हो रही है भाई साहब। ओके, पांच पांच फिल्म रिलीज हो रही है तो फिर कैप्टन मिलर को फिर क्यों रिलीज करते हैं ना। तो captain Miller captain Miller movie जो है धनुष का, वो भी तेलुगु में रिलीज नहीं हो रहा है। रीगल मूवी तो बिल्कुल पोस्टपोन्ड हो गया है, जो कि नाइन फरवरी को ही हमें देखने को मिलने वाली है। तो ये अच्छी न्यूज है गाइस, इसको गलत तरीके से मत लेना कि रवि तेजा की फिल्म डर गई ये हो गया, नहीं, ये बहुत अच्छी डिसीजन है। पांच पांच फिल्म, एक दो फिल्म होता तो चलो हाँ ठीक है, इस फिल्म में दम नहीं है इसलिए डर गया, इस तरह की बात होती। पांच पांच फिल्म, थिएटर किसको मिलेगा, स्क्रीन किसको मिलेगा, है ना। तो ये एक बहुत अच्छी डिसीजन है, इसको सराहना मिलना चाहिए, क्योंकि गलत तरीके से इसको नहीं लेना चाहिए। तो ईगल मूवी जो है फाइनली थर्टीन जनवरी को नहीं आ रही है, नाइन फरवरी को सोलो रिलीज हो रही है, एकदम से धूम मचाएगी। ओके, अभी हम बात करते हैं टॉक्सिक मूवी के बारे में। टॉक्सिक मूवी की देखो आठ जनवरी को ये रॉकिंग स्टार यश जी का बर्थडे आ रहा है और पिछले बर्थडे पर भी वो एक नोट छोड़े थे, लंबा चौड़ा नोट छोड़े थे, इस बार भी वो नोट छोड़े हैं और इस नोट में भी वही चीज को लिखे हैं। वो लिखे हैं कि टॉक्सिक का जो मतलब टाइटल अनाउंसमेंट हुआ, जो एक हमें क्लिप देखने को मिला, उसको बहुत ज्यादा प्यार मिला और उसके लिए वो बहुत ही ज्यादा खुश हैं और और भी ज्यादा कुछ दिखाने के लिए और भी अच्छा करने के लिए वो और भी ज्यादा प्रेरित हुए हैं बोल करके वहां पे अपने फैंस लोगों को वो आ, मतलब ये करे हैं। ओके, और आठ जनवरी को वो आ करके अपने फैंस लोगों के साथ मिल नहीं पाएंगे, इसका वो जिक्र करे हैं, क्योंकि वो टॉक्सिक मूवी में अभी बहुत ही ज़्यादा बिजी हैं वो फिल्म को लेकर के, क्योंकि ये टेंथ अप्रैल 2025 को ही रिलीज हो रही है, मतलब नेक्स्ट ईयर ही रिलीज हो रही है, तो वो फिल्म में एकदम से लग जाएंगे और वो फिल्म को लेकर के वो बहुत आगे जाएंगे और बहुत अच्छी तरह से वो फिल्म को बना रहे हैं, जो कि अपनी जो फैंस लोग हैं, अपनी जो ऑडियंस है, उन लोगों को पसंद आए और जो उम्मीद बांध के रखें कि केजीएफ चैप्टर टू के बाद हमें रॉकिंग स्टार यश को एकदम से खतरनाक तरीके से देखना है, तो वो उम्मीद में वो एक्चुअल में कैसे खरा उतर पाएंगे उसमें वो बिजी हैं। इसलिए एट जनवरी को वो आकर के अपने फैंस लोगों के साथ नहीं मिलेंगे। मतलब पिछली बार भी नहीं मिले थे, इस बार भी नहीं मिलेंगे, इस बात का दुख वो जताए हैं। लेकिन वो बोले हैं कि मैं नहीं मिल पाऊंगा, लेकिन क्या हुआ, मैं आप लोगों की प्यार मेरे लिए बहुत ज़्यादा काफ़ी है। और 8 जनवरी को कुछ ना कुछ आएगा मेरे दोस्त, जो कि ये मतलब बर्थडे स्पेशल होगा। मैं तो सोचता हूँ कि फर्स्ट लुक आ जाए, क्योंकि 2025 में ही अगले साल ही फिल्म को रिलीज कर रहे हैं, तो अभी से तो कोई वीडियो क्लिप नहीं छोड़ेंगे, लेकिन एक पोस्टर आ जाए। ओके, तड़कता भड़कता खतरनाक वाला पोस्टर आ जाए Toxic मूवी से, थोड़ा सा परछाई वाला वो टाइटल अनाउंसमेंट में देखने को मिला था, वो अगर एचडी प्रिंट में आ जाए तो बहुत ही कमाल हो जाएगा। मैं तो उम्मीद बांध के बैठा हूं कि 8 जनवरी को Toxic मूवी की तरफ से एक पोस्टर जरूर आएगा। ओके, वो बर्थडे स्पेशल हो जाएगा, बहुत खतरनाक लगेगा। रॉकिंग स्टार यस गैंगस्टार के रूप में कैसे लगते हैं इसके बारे में बताना ही गलत हो जाएगा, मतलब बेवकूफ़ी होगा एक्चुअली। तो 8 जनवरी को एक पोस्टर का हम उम्मीद रख सकते हैं कि Toxic मूवी की तरफ से एक पोस्टर आ जाए बोल करके। ओके, तो वो नोट में वो, वो बिल्कुल वैसा ही है, वो मतलब पिछली बार की तरह वो मिल नहीं पाएंगे, उसका दुख वो जताए। हनुमान मूवी के बारे में बात करेंगे तो सेंसर रिपोर्ट के बारे में आया है कि हनुमान मूवी यूए सर्टिफिकेट मिला है हनुमान मूवी को, और 2 घंटे 38 मिनट समथिंग इसका रन टाइम होगा। गुंटूर कारम की स्टारकास्ट के बारे में अपडेट मिली है। भाई साहब स्टारकास्ट देख करके मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा कि ये कमर्शियल फैमिली एंटरटेनर बहुत ही मस्त होने वाली है, जिस तरह का स्टारकास्ट है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि महेश बाबू, श्रीलीला, मीनाक्षी चौधरी, इनके बारे में हमें पता थी। मैं आपको जयराम जी के बारे में भी बता दिया था। उसके अला, उनके अलावा रम्या कृष्णन भी हैं। ओके, रम्या कृष्णन भी हैं, किस तरह के किरदार में आती हैं आपको पता है। रम्या कृष्णन हैं, प्रकाश राज हैं, जयराम हैं, जगपति बाबू हैं, मेरे ख्याल से वो विलन होंगे इस फिल्म में। जगपति बाबू हैं, रघु बाबू हैं, सुनील हैं, ब्रह्मानंदम सर को देखने को मिलेगा भाई। लंबे समय बाद ब्रह्मानंदम सर आ रहे हैं कॉमेडी करने के लिए गुंटूर कारम में, ये एक बहुत बड़ी चीज है। मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ उनको देखने के लिए। बहुत सारी मतलब कई साल हो गए यार उनको न्यू फिल्में देखना देखते हुए, तो ब्रह्मानंदम सर गुंटूर कारम में आ रहे हैं, मैं इसके लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। फिल्म को यूए सर्टिफिकेट मिला है और 2 घंटे 37 मिनट समथिंग इसका रन टाइम है। और ट्रेलर तो आ रही है, आ, कल ही आ रही है ना। ओके, कल ही आ रही है, कल एक प्री रिलीज इवेंट है गुंटूर कारम का और ट्रेलर भी आ रही है। ओके, तो मैं स्पेशली गुंटूर कारम के स्टारकास्ट को देख करके फिल्म को एंजॉय करने का और भी ज्यादा मन लग रहा है। हाँ, और एक गुड न्यूज ये है कि गुंटूर कारम हिंदी में भी आ रही है। ओके, नॉर्थ बेल्ट पे भी इसको वाइडली रिलीज किया जा रहा है और हिंदी में ही हिंदी में भी आ रही है, तो बहुत अच्छी बात है नॉर्थ ऑडियंस के लिए भी महेश बाबू सर की गुंटूर गुंटूर कारम मूवी को लेकर के। ओके, होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, have a nice day, take care.